नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप bina ATM card ke phonepe हो या पेटीएम हो या गूगल पे हो, इसका अकाउंट आप कैसे बना सकते हैं। फिर उसके बाद दोस्तों आप आसानी से किसी भी बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं और पैसा दोस्तों आप ले सकते हैं। कैसे बनाना है दोस्तों bina ATM card ke phonepe, Paytm, Google Pay account, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो आप वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो बहुत ही छोटी है, आपको दोस्तों एकदम डिटेल से मैं बताने वाला हूं कैसे आपको क्या-क्या करना है, कैसे आप इसका अकाउंट बना के आसानी से अपने फोन पे, पेटीएम, गूगल पे आप यूज कर सकते हैं। तो आप वीडियो को देखते रहिए। अगर ये वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को LIKE करके चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर दीजिएगा, ताकि दोस्तों आपको आगे इसी प्रकार से रिलेटेड वीडियोस इस चैनल पर हमेशा आपको देखने को मिलती रहेगी। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले दोस्तों आप सभी लोगों को प्ले स्टोर से फोनपे को आपको डाउनलोड करना है, या दोस्तों आप पेटीएम चलाना चाहते हो पेटीएम को आपको डाउनलोड करना है, या गूगल पे चलाना चाहते हो गूगल पे को आप डाउनलोड कर लेंगे। जी हाँ, प्ले स्टोर से जैसे मैं यहाँ पर फोनपे से यहाँ पर आपको करके दिखाऊंगा bina ATM card ke आप कैसे चला सकते हैं, कैसे आप लेन देन कर सकते हैं। जो कि दोस्तों सेम प्रोसेस यहाँ पर पेटीएम में भी रहेगा और गूगल में भी रहेगा। जी हाँ, सबसे पहले यहाँ पर हम फोनपे को यहाँ पर डाउनलोड कर लिए हैं। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों हम ओपन पर क्लिक करेंगे। जैसे हम दोस्तों ओपन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर दोस्तों आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना है, जो कि दोस्तों बैंक अकाउंट में रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा, वही मोबाइल नंबर दोस्तों यहाँ पर आपको डाल देना है। मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। जैसे दोस्तों यहाँ पर मैं अपने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया हूँ। डालने के बाद यहाँ पर प्रोसीड पर आपको एक बार क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। जी हाँ, यहाँ पर कोड आ जाएगा जो कि आपको दोस्तों यहाँ पर डालना होगा। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर यहाँ पर ओटीपी डाल देंगे तो डालने के बाद दोस्तों ऑटोमेटिक आप यहाँ पर फोनपे एप्लीकेशन में आ जाएंगे। आ जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर परमिशन मांगेगा, जो कि सभी परमिशन को दोस्तों आपको अलाउ कर देना है। जैसे दोस्तों अलाउ करेंगे, अलाउ करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर जब दोस्तों आप फर्स्ट बार यहाँ पर अपना फोन पे चलाएंगे तो यहाँ पर ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन आएगा। अगर नहीं आता है तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर अपने यहाँ पर प्रोफाइल पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक जैसे ही करेंगे दोस्तों यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा। जी हाँ, इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर शो होगा। जी हाँ, फिर उसके बाद यहाँ से दोस्तों अपना बैंक अकाउंट को आपको चूज करना है। जी हाँ, जो, जो भी दोस्तों आपका बैंक अकाउंट है उस बैंक अकाउंट को यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मेरा बैंक ऑफ बड़ौदा में अकाउंट है तो हम इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर परमिशन मांगेगा जी की एसएमएस का, यहाँ पर आपको दोस्तों अलाउ कर देना है। अलाउ जैसे ही करेंगे दोस्तों आपके यहाँ पर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी।
आ जाएगा। जी हाँ, मैसेज आ जाएगा जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सक्सेसफुली यहाँ पर मैसेज आ चुका है। आ जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि हमारा बैंक अकाउंट यहाँ से ऐड हो चुका है। यहाँ पर मेरा नाम भी शो हो रहा है और आईएफएससी कोड भी शो हो रहा है। जो कि दोस्तों अब आपको दोस्तों यहाँ पर एक यूपीआई आईडी का यहाँ पर क्रिएट पिन करना है। जी हाँ दोस्तों, आपको एक पिन को क्रिएट करना है तो आपको क्रिएट पर क्लिक करना है। करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अपनी यूपीआई आईडी आप दोस्तों यहाँ से बना सकते हो, जिसकी वजह से दोस्तों आप लेन देन कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर बना देता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना नाम डाला, फिर यहाँ पर कुछ यहाँ पर मैंने अंक डाल दिया है। डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं अवेलेबल है। जी हाँ, ये यूपीआई आईडी दोस्तों अवेलेबल है। अब दोस्तों हम सेव पर क्लिक करेंगे। कोई सा भी दोस्तों अपना नाम डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं। और फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर प्रोसीड टू ऐड पर आपको एक बार क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ से आपका यहाँ पर दोस्तों आप सक्सेसफुली अपना यहाँ पर बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं अकाउंट ऐड सक्सेसफुली यहाँ पर दिखा रहा है। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको डन पर आपको क्लिक करना है। जैसे डन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पर फोन पे स्टार्ट हो चुका है। अब दोस्तों हम यहाँ से बैक आते हैं। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा यूपीआई सेटिंग का। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ से आना है। यहाँ पर अपने प्रोफाइल पर क्लिक करके यहाँ से जैसे आएंगे दोस्तों यूपीआई सेटिंग यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक जैसे ही करेंगे दोस्तों यहाँ पर आप अपना देख सकते हैं कि हमारा यूपीआई आईडी जो अभी हमने क्रिएट किया था वो यहाँ पर सिलेक्ट है कि नहीं है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी यूपीआई आईडी सेलेक्ट हो चुकी है, यहाँ पर बन चुकी है। अब दोस्तों हम यहाँ पर किसी से भी लेन देन कर सकते हैं। यहाँ दोस्तों अब हम कोई सा भी यहाँ पर पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं, लेन देन करना चाहते हैं, आसानी से अपने बैंक अकाउंट में आप कर सकते हैं। जो कि दोस्तों यहाँ पर एक स्टेट बैंक में और यहाँ पर एक बैंक ऑफ बड़ौदा में, दो बैंक में हमारा अकाउंट है। इसलिए दोस्तों यहाँ पर दो यूपीआई आईडी आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि अभी अभी मैंने इस बैंक ऑफ बड़ौदा की यूपीआई आईडी यहाँ पर बनाई है, जिसकी वजह से दोस्तों मैं अब किसी को भी यहाँ पर पैसा ट्रांसफर कर सकता हूँ और किसी से भी पैसा अपने बैंक अकाउंट में मंगा सकता हूँ। तो दोस्तों आप इसी प्रकार अपना बैंक अकाउंट ऐड, ऐड करके और यूपीआई आईडी आप बना के आप किसी से भी आप लेन देन कर सकते हैं, आसानी से यहाँ पर फोन पे यूज कर सकते हैं। सेम प्रोसेस दोस्तों आपको बता दें पेटीएम में भी है और गूगल पे में भी है, तो आसानी से इसी प्रकार चला सकते हैं, यूज कर सकते हैं। दोस्तों यही थी वीडियो। वीडियो अगर पसंद आ गई दोस्तों वीडियो को LIKE करिएगा,
SHARE कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। अगर चैनल पर पहली बार आ रहे हो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फिलहाल दोस्तों वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में किसी और नई वीडियो नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।